और स्वागत है आपका मेरे चैनल को कुईत वैशाली में आज हम चटपटा इविनिंग स्नैक्स बनाने जा रहे हैं जो कि बच्ची भी खा सकते हैं और बड़े लोग भी खा सकते हैं तो चलिए इसके लिए क्या चाहिए देखते हैं सबसे पहले लेंगे हम एक छोटी कटी एक छोटा कटा हुआ टमाटर थोड़े से हरी दनिया कटी हुए नमग शुगर यह सुहाना का चाट मसाला मैंने यहां पे लिया है और एक बाला जी मसाला सेव मुरमुरा का पैकेट लिया है तो चलिए देखते इसको कैसे बनाते हैं तो सबसे पहले हम क्या करेंगे ठोड़ा से नमापी हम क्या यहां टमाटर की ऊपर डाल देंगे तकि उसका पानी चुटi और फोड़ा सा चाट मसाला हुआ हमें इसमें थोड़ा डालना है और हम इसको मिक्स कर देते हैं इसको अच्छे से मिक्स करना है ताकि हमारे चीनी पिगल जाए अगर थोड़ा सा बीच में चीनी क्रंची लग भी जाती है तो उसका स्वाद अच्छा लगता है इसको अफटा-फट बना सकते हैं अगर वर्किंग मन है ऑफिस से आने के बाद उनको नास्ता करने की इच्छा तो वह यह स्नैक दो मिनिट में बना कर खा सकती है बच्छों को भी खिला है और यह देखिए यह बामारा बन गया है आप हम क्या करेंगे इस पैकेट को फोड़ेंगे इस पैकेट को फोड़ने के बाद हम इसमें यह कटा हुआ सामगरी डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अगर आपको चाट मसला ज्यादा पसंद है तो आप ज्यादा भी डाल सकते हैं यह आपके टेस्ट के अनुसर आप ले सकते हैं अब मैं इसको फाइनली थोड़ा सा चाट मसला उपर से डालूंगी इसको मैं हाथ से ही स्प्रिंकल करने और रेड़े हैं आपकी बेल आप इसको फटा फटा खाएं और एंजाई कीजिए अगर आपको यह मेरी रेसेटी पसंद आई तो इसको लाइक कीजिए मेरे चानल को सब्सक्राइब करिए उपे बेल के वाती कीजिए एंगी इसको ड्राव करें कीजिए